ये बात है 2003 की हाई कोट ने आर्केलोजिकल सर्वे आफ इंडिया को अयोधिया राम मंदिर पर शोत करने का काम सौपा A.S.I. ने आदेश पाते ही शोत करने का काम शुरू कर दिया उन्होंने राम मंदिर के नीचे खुदाई शुरू की वे कुछ फीट नीचे ही गए थे कि उनको कुछ ऐसी रहसिमई चीज दिखाई दी जिसे देखकर A.S.I. की पूरी की पूरी टीम के साथ पूरी भारत सरकार तक हिल गई उनको ये अंदाज़ा तक नहीं था कि आयोध्या में उनको इतनी रहसिमई और प्राचीन चीज मिलेगी दोस्तों आपको जानकर ये आजचारे होगा कि 2020 में भी आयोध्या राम मंदिर बनाने के लिए जब जमीन के नीचे जाच की गई तब भी वैज्यानिकों को कुछ ऐसी चीज़े दिखाई दी जिसे देखकर राम मंदिर का काम रोकना पड़ गया आखिर ऐसा क्या मिला अयोध्या के नीचे जिसे देखकर भारत सरकार को भी इस पर यकीन नहीं हुआ आखिर एसाई ने इन चीज़ों पर ऐसा क्या कहा जिससे पूरी भारत सरकार में खल बली मच गई आखिर क्या है अयोध्या राम मंदिर के जमीन के नीचे का रहसे इन सारी बातों को जानने के लिए वीडियो को बड़े ही ध्यान से और एंड तक जरूर देखिएगा बावडी मजजित का विदिवंश कार सेवा को ने किया कहना था कि राम मंदिर तोड़कर बावडी मजजित बनाई गई थी विदिवंश के बाद अदालती कारवाई शुरू हुई और जब ये मामला हाई कोट में पहुँचा तो हाई कोट ने ASI से कहा कि बेविवादित इस्थल की खुदाई करे इलाबाद हाई कोट के लखनो ब्रांच के साथ ASI ने खुदाई का काम शुरू किया इस टीम को VR मनी हेड कर रहे थे खबरों के मताबिक लगबग दो महिने तक ASI ने इस जगा की खुदाई की खुदाई में कुछ ऐसी चीजे मिली जिससे देखकर सबके होश उड़ गए 11 जून ASI की टीम ने अंतिव रिपोर्ट जारी की और अगस्त 2003 में ASI ने हाई कोट में 574 पन्नों की फाइनल रिपोर्ट सौपी इस रिपोर्ट में ऐसा क्या लिखा था चलिए जान लेते हैं ASI ने कहा कि आयोध्य के नीचे खंबो के अधार मतलब खंबो का निचला हिस्सा जो की कच्ची इटों से बना हुआ था वो मिला खुदाई में सभी खंबे एक कतार में मिले थे एक दूसरे से लगबग साड़े तीन फीट की दूरी पर 1993 में ये दावा किया गया था कि सभी खंबे अलग-अलग कालों के हैं सभी एक समय के नहीं बनाए गए हैं इन कबरों को देख कर ये साफ नहीं किया जा सकता था कि कबरे हिंदू की है या मुसल्मानों की लेकिन मुसलिम पक्ष ने ये कहा कि कबर इस बात की गवाई देती है कि इस से पहले इस इलाके में मुसलिम अबादी रहा करती थी वहीं हिंदू पक्षों ने भी अपना दावा ठोका और कहा कि आयोध्या में पहले अंगीरा, मारकंडे, नारद, रामानंद और शंदीले जैसे कई संतों को मृत्यू के बाद दफनाया गया था। साड़े तीन फीट की उचाई पर 4.75 गुना और 4.75 फीट उचाई पर दूसरा चबूतरा मिला। इस पर सीडिया थी जो की नीचे की और जाती थी। क्या ही छोटी छोटी चीजे भी मिली। क्या ही छोटे छोटे पत्थर भी मिले। इन पर कुछ ना कुछ अंकित था। कोटा के तराशे हुए पत्थर जो मानवर पशुआ करतियों की तरह लगते थे। यहां पर इसके इलावा और भी कैई प्राचिन काल की चीजे मिली थी। 2019 में राम जनम भूमी का मसला सुलचाने के बाद यहां राम मंदिर बनाने का काम शुरू हुआ। हाली 2020 में यहां सम प्राफिक महत्व की कई वस्तुएं भी मिली जैसे की कलश, पुष्प, अमलक, इत्यादी। खुदाई के दौरान भारी संख्या में देवी देवताओं के खंडित मूर्थिया के आकिरती साथ ब्लैक टच स्टोन के स्थंब, छै रेड स्टोन के स्थंब, सहीत पांच प्राफिक महामंत्री चानपत राय के दौरा बयान दिया गया कि पिछले दस दिनों में हम मलवे को हटा कर समताली करण का काम कर रहे थे, यहां धाचे के नीचे काफी कुछ दबा हुआ, जिसमें पत्थर की मूर्थिया शिबलिंग समेथ काफी अन्यम वस्तुएं भी मिली दोस्तों आपको जानकर या आस्चारे होगा कि राम जनम भूमी के नीचे सरीयो का स्टोध भी मिला था, जिसे देखकर मंदिन निर्माड का कारे भी स्थागित कर दिया गया था, यहां पर इतने सारे प्राचीन वस्तुए और इतने सारे प्रमान मिले, जिसे देखकर यह पर प्राचीन काल सही भगवान राम का वास था, तो दोस्तों आप लोगों को क्या कहना इसके बारे में, हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केर